मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience चैनल पर। Nalanda open university Bihar Patna session 2022 का पीजी हो, यूजी हो या सर्टिफिकेट कोर्स में नामांकन कब शुरू होगा, तो यहाँ पर हम डेट का भी बात करेंगे कब शुरू होने वाला है। इसके अलावा कुछ इम्पोर्टेंस बदलाव होने वाले हैं यूनिवर्सिटी में इस बार, तो उसको भी समझेंगे क्योंकि वो आपके करियर के लिए बहुत ज़रूरी है और नामांकन से पहले आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि जो नैक का टीम है वो यहाँ पर आने वाला है nalanda Open University और चेक करेगा कि यहाँ पर पढ़ाई और कोर्स का भी क्या कंडीशन है, कैसा हो रहा है। उसके बाद इसका एफिलिएशन जो है, क्रेडिबिलिटी है, उसको आगे बढ़ाया जाएगा। फ़िलहाल के लिए अभी 2000 not able to 2023 यानी कि सिर्फ 2022 तक ही कोर्स को करने का इनको पावर है। अभी नैक टीम जो है इनको असेसमेंट करेगा, उसके बाद ही इनको क्रेडिबिलिटी दिया जाएगा, लाइसेंस दिया जाएगा, फिर आगे का कोर्स ये करवा पाएंगे। आपको इसके लिए चिंता करने का कोई ज़रूरत नहीं है। nalanda Open University अपना ऑफिशियल काम कर लेंगे और ये जो 2022 तक का ही सर्टिफिकेट है इनके पास कोर्स कराने का, वो अपने आप बढ़ जाएगा। लेकिन एक इम्पोर्टेंट जानकारी था, मैं सोचा कि आपको बता दूँ। इसके अलावा यहाँ पर देखिए अभी तक जो है ईयर वाइज का सिस्टम है, आ, मतलब हर ईयर आपको एक एग्ज़ाम देना पड़ता है। यदि आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो तीन एग्ज़ाम तीन साल में देना पड़ता है, पीजी कर रहे हैं दो एग्ज़ाम दो साल में देना पड़ता है और आपका कोर्स जो है कंप्लीट हो जाता है। लेकिन अब यहाँ पर choice based credit system CBCS को इंट्रोड्यूस किया जाने वाला है। यहाँ पर बहुत चांस है कि 2022 में इसको इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। इसको यदि इंट्रोड्यूस किया जाता है तो इसका मतलब है कि आपका कोर्स जो है सेमेस्टर वाइज हो जाएगा और अब साल में आपको दो बार देना पड़ेगा एग्ज़ाम, दो बार असाइनमेंट वगैरह जितना भी काम है सारा दो बार हो जाएगा, डबल वर्क आपको करना पड़ेगा, तो आपको पढ़ने में थोड़ा दिक्कत हो सकता है। तो ये बात को सोच करके ही आप एडमिशन लीजिएगा कि यहाँ पर सेमेस्टर सिस्टम होने वाला है 2022 में। नाइन्टी फाइव परसेंट चांस है कि हो जाएगा, पाँच परसेंट में भी ना हो, लेकिन 2023 तक तो हो ही जाएगा, क्योंकि नैक का टीम ने बोला है कि यदि आप सेमेस्टर सिस्टम नहीं करेंगे तो हम आपको सर्टिफिकेट नहीं देंगे। तो बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ पर सेमेस्टर सिस्टम कर दिया जाएगा 2022 सेशन से। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं एडमिशन कब शुरू होने वाला है। तो देखिए न्यू एकेडमी सेशन 2022 से 2023 जो है वो 5 जुलाई से शुरू होने वाला है और ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड दोनों से आप एप्लीकेशन को भर पाएंगे और आप अपना नामांकन करवा पाएंगे। यहाँ पर जो भी एग्जामिनेशन है दो हज़ार सेशन का आ, उसका भी एग्जामिनेशन बहुत जल्द ले लिया जाएगा और जो भी 2020 सेशन का एग्जामिनेशन बचा हुआ है उसको अगस्त तक कंप्लीट कर लिया जाएगा। और 2021 का जो सेशन में नामांकन लिए हैं उनका भी एग्जामिनेशन बहुत जल्द अक्टूबर के मंथ तक आपका सारा ख़त्म कर दिया जाएगा। और यहाँ पर 2022 में जो अभी नामांकन होगा पाँच जून जुलाई से, उनका भी जो सेशन है उसको राइट ट्रैक पर लाया जाएगा। अभी फ़िलहाल आपको इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता देना चाहूँगा, वो डेढ़ साल का डिले है पूरा कोर्स और इसको ट्रैक पर लाने में एक साल का करीब, एक या डेढ़ साल का करीबन टाइम लग जाएगा। तो सोच करके ही नामांकन करवाइएगा। डेढ़ साल का सेशन डिले है, ये कह रहे हैं कि सेशन को राइट ट्रैक पर ले आएंगे दो हज़ार तेईस तक, लेकिन अब देखिए क्या होता है, रियलिटी कुछ और भी हो सकता है। आ, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देखिए बुक जो है, बुक वगैरह का पब्लिकेशन शुरू कर दिया गया है और भी प्रोडक्शन बढ़ा दिया गया है और आपको जल्द से जल्द बुक मिल जाएगा ताकि आप एग्जामिनेशन का तैयारी कर पाएँ। इसके अलावा पहले क्या होता था, सिर्फ दो काउंसलिंग क्लास होता था पर कोर्स का, जो भी कोर्स है आपका उसके लिए दो ही काउंसलिंग कोर्स होता था, लेकिन अब इसको बढ़ा करके पांच काउंसलिंग कोर्स कर दिया गया है। पांच काउंसलिंग होगा, मतलब आपका कोई भी कोर्स है अब आपको पांच बार काउंसलिंग होगा। जिनको नहीं पता काउंसलिंग क्लास क्या होता है उनको मैं बता देना चाहूँगा कि ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड से क्लास लिया जाता है, जिसमें आपको समझाया जाता है कि आपके कोर्स में क्या पढ़ना है, एग्जामिनेशन में क्या पूछ पूछा जाएगा और असाइनमेंट कॉपी कैसे बनाना है, या आपको कोई भी डाउट है तो आप काउंसलिंग क्लास में पूछ पाएंगे। ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में होता है, ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर 2022 सेशन में कुछ ऐसे भी कोर्स हैं जो बंद कर दिए गए थे, उनको भी चालू किया जाने वाला है। जैसे मैं यहाँ पर देखिए सबसे पहले इंग्लिश बीएससी हो या पीजी हो, इंग्लिश बंद कर दिया गया था। बी बीए या पीजी या यूजी इंग्लिश बोल सकते हैं आप, दोनों कोर्स बंद था, आ, उसको चालू करने वाला है 2022 सेशन में। आपका पीजी पीजी हो या यूजी हो भोजपुरी लैंग्वेज में, इसको भी बंद कर दिया गया था, इसको भी चालू किया जाने वाला है। मिथिली लैंग्वेज में भी यूजी पीजी चालू किया जाएगा। स्टेटिस्टिक है, इस पर भी यूजी पीजी को चालू किया जाएगा। इसके अलावा एक बात और मैं बताना चाहूँगा, 2018 से बीएड का कोर्स जो है सो बंद है, यानी कि 2018 के बाद से बीएड में नामांकन नहीं हो रहा है। लेकिन इस बार बोला गया है कि 2022 सेशन में बीएड में भी नामांकन लिया जाएगा। तो यदि आप बीएड में नामांकन के लिए इच्छुक हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है कि 2022 में एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया जाएगा और बीएड का भी नामांकन होने का यहाँ पर पूरा चांस है। तो यही सारा डिटेल जानकारी आपको शेयर करना था। एक बार फिर से रिपीट कर देना चाहूँगा कि न्यू एकेडमिक सेशन 2022 से 2023 का नामांकन 5 जुलाई से ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड में होने वाला है और इससे रिलेटेड जो भी वीडियो होगा आपको चैनल पर मिल जाएगा। कुछ भी डाउट है कमेंट में आप पूछ सकते हैं, वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you, signing off.